नमस्कार, Chanakya IAS academy current affair में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं WHO वैश्विक शिखर सम्मेलन के बारे में। विश्व स्वास्थ्य संगठन और भारत सरकार के आयुष मंत्रालय द्वारा हाल ही में गुजरात के Gandhinagar में वैश्विक स्तर पर शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया। यह इस तरह का पहला शिखर सम्मेलन था। WHO के महानिदेशक डॉक्टर टेड्रोस अदनोम घेब्रियेसस, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख एल मंडाविया और केंद्रीय आयुष मंत्री सर्बानंद सोनोवाल की उपस्थिति में शिखर सम्मेलन का उद्घाटन हुआ। शिखर सम्मेलन में G20 के स्वास्थ्य मंत्रियों, WHO के क्षेत्रीय निदेशकों और WHO के छह क्षेत्रीय केंद्रों के प्रतिष्ठित वैज्ञानिक, पारंपरिक चिकित्सा के चिकित्सक, स्वास्थ्य कार्यकर्ता और विभिन्न संगठनों के सदस्य शामिल हुए। अब हम बात करेंगे सम्मेलन के बारे में। यह सम्मेलन पारंपरिक चिकित्सकों, उपयोगकर्ताओं व समुदायों, राष्ट्रीय नीति निर्माताओं, अंतर्राष्ट्रीय संगठनों, शिक्षाविदों, निजी क्षेत्र और नागरिक समाज संगठनों समेत सभी हितधारकों को पारंपरिक औषधि पर उत्कृष्ट प्रथाओं और साक्ष्य, आंकड़ों एवं नवाचार साझा करने का एक मंच प्रदान करता है। एक अनुमान के अनुसार दुनिया भर में 80% आबादी पारंपरिक औषधि एवं चिकित्सा पद्धति का इस्तेमाल करती है। पारंपरिक औषधि एवं चिकित्सा से तात्पर्य आदिवासी समुदायों और अन्य संस्कृतियों द्वारा सहेजे गए ज्ञान, कौशल एवं प्रथाओं के उस भंडार से है जिसका उपयोग स्वास्थ्य बनाए रखने और शारीरिक एवं मानसिक बीमारी की रोकथाम, निदान, उपचार में किया जाता है। पारंपरिक औषधि के अंतर्गत एक्यूपंचर, आयुर्वेदिक औषधि एवं जड़ी बूटी के मिश्रण और आधुनिक दवाओं का इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन फिलहाल राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्रणालियों और रणनीतियों में पारंपरिक औषधि के लाखों स्वास्थ्य कर्मियों, मान्यता प्राप्त पाठ्यक्रमों, स्वास्थ्य केंद्रों और स्वास्थ्य व्यय को एकीकृत नहीं किया गया है। यूएन स्वास्थ्य एजेंसियों के अनुसार आधुनिक विज्ञान जगत में पारंपरिक औषधि की अहमियत बढ़ रही है। अब हम बात करेंगे कि WHO पारंपरिक चिकित्सा पद्धतियों पर क्यों काम कर रहा है। पारंपरिक, स्वदेशी और पैतृक ज्ञान दुनिया भर के समुदायों में स्वास्थ्य संवर्धन और देखभाल के लिए सांस्कृतिक रूप से स्वीकार्य शक्तिशाली संसाधन है। दूरदराज और दुर्गम क्षेत्रों में रहने वाले लाखों लोगों के लिए यह सुलभ और किफायती स्वास्थ्य देखभाल का एकमात्र स्रोत है। यूएन स्वास्थ्य एजेंसी के एक सौ चौरानवे में से 170 सदस्य देशों ने पारंपरिक चिकित्सा का इस्तेमाल करने के संबंध में जानकारी दी है, जिसमें हर्बल और पौधों पर आधारित दवाएं, योग, स्वदेशी उपचार आदि शामिल हैं। इन देशों की सरकारों ने विश्व स्वास्थ्य संगठन से समर्थन प्रदान करने का आग्रह किया है।
ताकि पारंपरिक चिकित्सा तौर तरीकों और उत्पादों के संबंध में विश्वसनीय तथ्य एवं आंकड़े जुटाए जा सके। WHO ने सदस्य देशों के अनुरोध पर ही पारंपरिक चिकित्सा पर सुरक्षा, गुणवत्ता और न्यायसंगत पहुंच सुनिश्चित करने के लिए नीतियों एवं अभ्यास, वैश्विक मानकों एवं नियमों को सूचित करने के लिए साक्ष्य तथा डेटा के लिए पारंपरिक चिकित्सा पर काम शुरू किया है। भारत सहित WHO दक्षिण पूर्व एशिया क्षेत्र के अधिकांश देश पहले से ही पारंपरिक प्रथाओं, उत्पादों और चिकित्सकों को अपनी राष्ट्रीय स्वास्थ्य देखभाल वितरण प्रणालियों में एकीकृत करने की दिशा में काम करते रहे हैं। अब यहाँ पर सवाल ये है कि आखिर पारंपरिक पद्धतियों को आधुनिक चिकित्सा उपचार के साथ कैसे एकीकृत किया जाएगा। आधुनिक युग में इस्तेमाल होने वाली 40% दवाएं एवं उपचार उत्पाद प्राकृतिक स्रोतों से ही आते हैं। कई विलक्षण दवाएं भी पारंपरिक दवाओं से ही ली जाती हैं। उदाहरण के लिए आम इस्तेमाल की दवा एस्पिरिन विलो वृक्ष की छाल से बनी पारंपरिक दवा से प्रेरित है। वहीं बाल्यावस्था के कैंसर के उपचार के लिए सदाबहार पौधे के तत्व से इलाज निकाले गए हैं। चेचक का पूर्ण उन्मूलन संभव कर देने वाली वैक्सीन का उद्भव अफ्रीका एवं एशिया, जिसमें भारत भी शामिल है, कि प्रतिरक्षा प्रथाओं से हुआ है। ऐसे में पारंपरिक प्रथाओं से मिलते जुलते सुरागों से एथनोफार्माकोलॉजी और रिवर्स फार्माकोलॉजी एवं अब कृत्रिम बुद्धिमत्ता जैसे अनुसंधान तरीकों का उपयोग करके नई नैदानिक दवाओं की पहचान और विकास में मदद मिल सकती है। कृत्रिम बुद्धिमत्ता ने पारंपरिक उपचार प्रणालियों के अध्ययन और अभ्यास में क्रांति ला दी है। एआई के उन्नत एल्गोरिदम और सीखने की मशीनी क्षमताएं शोधकर्ताओं को पारंपरिक चिकित्सा प्रणालियों का पता लगाने, साक्ष्यों का मानचित्रण करने और रुझानों की पहचान करने में मदद दे रहे हैं। अब हम बात करेंगे global centre for traditional medicine के बारे में। 2022 में WHO ने भारत सरकार के सहयोग से global centre for traditional medicine की स्थापना की थी। भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 2022 में WHO के महानिदेशक की उपस्थिति में WHO GCTM की आधारशिला रखी थी। यह केंद्र भारत के आयुष मंत्रालय और विश्व स्वास्थ्य संगठन की एक सहयोगी परियोजना है और दुनिया भर में पारंपरिक चिकित्सा के लिए पहला और एकमात्र वैश्विक केंद्र भी है। भारत में आखिर वैश्विक पारंपरिक चिकित्सा केंद्र की स्थापना का उद्देश्य क्या है? तो गुजरात के जामनगर में WHO GTMC स्थापित किया गया है, जो दुनिया भर की पारंपरिक चिकित्सा पद्धतियों पर साक्ष्य आधारित आंकड़े एकत्रित करने का एक वैश्विक केंद्र है। इस केंद्र का कार्य सभी छह WHO क्षेत्रों के देशों की पारंपरिक दवाओं एवं पद्धतियों को उनके स्वास्थ्य प्रणालियों में एकीकृत करने और उनकी गुणवत्ता एवं सुरक्षा विनियमन करने में मदद करने के लिए सबूत प्रदान करना है। भारत ने WHO की स्थापना, बुनियादी ढांचे और संचालन के लिए 25 करोड़ अमेरिकी डॉलर की प्रतिबद्धता जताई है। अब हम देखेंगे कि इससे भविष्य में क्या फ़ायदे हो सकते हैं। तो पारंपरिक पूरक और एकीकृत चिकित्सा पर आधारित यह अंतर्राष्ट्रीय शिखर सम्मेलन में भविष्य में स्वास्थ्य और जन कल्याण की दिशा सुनिश्चित करने के लक्ष्य के साथ साथ पारंपरिक चिकित्सा क्षेत्र में नवीनतम वैज्ञानिक प्रगति और साक्ष्य आधारित एवं पारंपरिक चिकित्सा के क्षेत्र में विशेषज्ञों और चिकित्सकों के लिए एक महत्वपूर्ण मंच साबित होगा, ऐसा माना जा रहा है। इसके साथ ही आज का हमारा ये टॉपिक यहीं पर समाप्त होता है। हम कल फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। आप हमारे YouTube चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much.
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.